बढ़े ने ने पहलू हैं मगदू में और भी बहुत ने पहलू निकलते हैं उसमें तो वो अगर किया जाए तो वो भी अच्छा है बहुत बहुत शुक्रिया प्रोफेसर अन्वर महजम साहब हमें उम्मीद है के हमें उम्मीद है कि आपके मशेंटर भी तरकी करेगा और बेहतर समिनार मुनकिद होगे अब समिनार के बारे में आप हजरात में से कुछ तासूर जो लोग देना चाहें वो आ सकते हैं यहाँ पर अपने तासूर पेश कर सकते हैं लेकिन वक्त की कमी के पेशे नजर तीन ही लोगों को मौका दिया जाएगा जी आज़े शेह नशीफिय तश्रीफ फर्मा हजरात और सामीन कराम अस्सलाम अलेकुम रह्मत लगातो मैं तक्रिबन कल से आज तक इस सेमिनार में शामिल रहा मैं कल से आज तक यानि अभी जो लाज शेशन है मैं सेमिनार में शामिल रहा एक इनी बात है तास्वरात ज्यादे तर जाती ही होते हैं और जब मैं सबसे पहली मेरी जज़बाती तास्वरात जो हैं वो यह है कि एक रिसर्च स्कॉलर एक पदम श्री ओवार्ट के वाज़ू में बैठ कर कोई मकाले के बारे में सोचे तो उसके ज़बात का क्या अंदाज़ा हो यह मैंने अपना ज़ाती तास्वर पर शकर रहा हूँ कि एक तालव इल्म जो पदम श्री ओवार्ट पा चुके हैं और वो मुझे एक मुफीद मश्वरा देते हैं कि बेटा तुम ऐसे करो इस तरह करो इस तरह चलो तो यकिनी बात है यह सेमिनार बड़ों के साथ छोटों का बैठ कर कुछ कहना यह बड़ों की हमत अवजाई हमारे लिए बहुत ही आगे के रास्ता दिखाती है और यह हमारे एक जाती तास्वर है दूसरा इल्मी तास्वर कि कल का जो आखरी सेशन था उसमें मैंने यह देखा कि हमारे सामने तीन ऐसे बड़े बड़े लोग मकाला पेश कर रहे हैं जिनका जैसा कि मुझे मालूम हुआ कि उनका दर्सों तद्रीस से वास्ता नहीं लेकिन वो नाम खलील ममनून साहब थे और एक दो हज़राद थे वहाब कैसर साहब थे जो अर्दू अदब के इस से जो है दर्सों तद्रीस से तालुक ना रख करके फिर भी इस मैदान में इतना मेयारी मकाला पेश करते हैं कि जिससे हम लोगों को हर चीज पढ़ने का अंदास बात को कैसे पेश किया जाए अपने मकाले को टॉपिक के इर्दगिर्द कैसे रखा जा यह सब चीजें सुनने और समझ सीखने को मिला और तीसरी चीज कि इस सेमिनार के जरीए मैंने जो बड़े बड़े नाम सुने थे और उनको जो है मैंने सुना जैसे अली अहमद फात्मी साहब के वारे में मैंने बहुत सुना था क्योंकि हमारे इलावाद के हमारे बहुत सारे साथी रहे हैं मैं तो यहीं से मस्तक्लबिये से लेकर के पेश डी तक मैं इसी से रहा हूँ लेकिन इनके बहुत सारे शागिर्द हमारे साथ रहे हैं बहुत बयान करते थे कि उनके अंदाजे बया ऐसे हैं ये हैं वो हैं और यकीनी बात है जब मैंने उनको देखा तो शायद कि मैं जितना सोच रहा था उससे बहुत आगे हैं तो इन तमाम चीज़ों को मदे नज़र रखते हुए मैं इस तन्जीम का जो इस प्रोग्राम को और्गनाईज किये हैं उनका शुक्रियादा करता हूँ इस युनिवर्सिटी के मुन्तजमीन का शुक्रियादा करता हूँ जिन्होंने इनके अजाज़त दी और सबसे बड़ी चीज़ फिर मैं उन बड़े हज़रात के शुक्रियादा करता हूँ कि जिन्होंने हमें को सीखने का मौका अता किया असलाम आलेक्म कोई अगर पेश करें तो बादम अशुक्रियादा अबर नार्म्म नाजीमली परिंस्पलि मौर्नरम senator कालेज निजमाबाद मेरा नाम डॉक्टर मौम्मद नाजीमली है मैं पिरिंस्पलि मौर्नरमे değra कॉलेज निजमाबाद से आया हूँ तश्री डाइस पर तश्री फर्मा प्रो वाइस चांसलर डाक्टर खाजा यम्शाहिश सहब मुम्तास मारूफ दानिश्वर प्रोफिसर अन्वर मौज़म सहब कन्वेनर प्रोफिसर खालेश सही सहब खलील मामुन सहाब अलीफ फातिमी सहाब अलीफ फातिमी सहाब मेरे उस्तादी प्रोफिसर अश्र रफी सहबा मारूफ अदीबा जिल्यान बानु सहबा दानिश्वर ने महिफिल असलाम वालेकुम अलीफ जाफरी पर मैंने सुबह से कई मिखाले सुने और जाफरी सहाब की शख्सियत और उनके अदबी खिदमात और उनके शेरी खिदमात पर मौसर फिकर अंगेस और दानिश्वरों ने दानिश्वरों अन्दास से उनके अदबी गोशों को पुजागर किया और हजराद मैंने महसुस किया कि आज के इस मैफिल में शिर्क्त करने के बाद कि अलीफ जाफरी भी बहुत बड़े दानिश्वर थे ये और इनका जनाम भी 1914 यसवी में हुआ 1913 और इस मैफिल में ऐसे यानि मेकाले पड़े गए हैं जो फिकर हिंगेज हैं जहन को तरो ताखज़ी ताज़गी बखशे हैं और दूसरे अहम बाद यह है कि इस सेमिनार में नई जिद्देतें और नुदूरतें देखने में मिली है क्योंकि मेकाला के साथ साथ नई बातें भी जहन में दर आई हैं और अली हमेद फात्मी साहब ने जो मेकाले पेश किये हैं हम पढ़ते थे में की जमातों में कि अली जाफरी तरिख पातन शायर हैंगे आज ये दानिश्वरा गुफ्तों सुनने के बाद ऐसा मेस्थवा कि हम जो इल्म हदिल किये वो महदूत था हैंगे इस तरह के सेमिनारों राटने करने के बाद हमारे जहन के दरीचे खुल गए और नहीं नहीं बातों का इंकिशफाद हो रहा है वो आगए हमें हासिल हो रही है तो लहाजा मैं इस मौखे पर वाइस चांसलर और्दू यूश्टी प्रफिसर महमद मिया साहब को समीमे दिल से मुखरबा देता हूं कि वो झाल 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 बहुत जजबाती हो जाँगा वो आदमी ना अपनी मौट का जिक्र ना अपनी बिमारी का ना अपने दुख सुक का मैं निया सफर निकालता था इस वगर तो भर्राई होई आवाज में बहुत कमज़र आवाज में उनों पूछा कि नया सफर का अगला शमारा का बारा है जारे इस्पिट देखिए जो आदमी कल मरने वाला है वो अपने दुक की बात नहीं कर रहा है रिसाली की बात कर रहा है और उसमें क्या क्या तुम दे रहे हो पनी की तजवीज थी कि एक ऐसा भी शमारा निकालना जिसमें अर्दू के ग्यान पीर्ट के इवार्ट के नाम याफदगान है खुरतल नहिदर, फिराफ साब और वो खुद बहुत सारी इसकी में, बहुत सारी किताबी उनों ने दी बहुत सारे काम मुझ से लिए एक खौाहिश उनों ने, एक खौाहिश मैंने उनसे जाहिर की थी और एक खौाहिश फिर उनोंने मुझ से जाहिर की मेरी खौाहिश यह थी कि जाफरी साब आप अपनी खुदमविश क्यों नहीं लिखते आप बीती क्योंकि आप बहुत अच्छी नस्र लिखते हैं और आप बहुत उम्दा किताब लिख जाएंगे अगर आप अपनी आटोबाई ग्राफी लिखें तो मुस्कराएं उन्होंने कहा कि अब मेरा हाफ़ा साथ नहीं दे रहा है और फिर मिया फात्मी अब लोगों में सच सुनने की आदत नहीं रह गई और आप बीती में अगर सच ना बोला जाए तो फिर वाले हमस्रूर की आप बीती हो जाती है यह बला भी काता हुआ जो अब लोग सुनने को तयार नहीं और बहुत सारे मुस्कराएं भी किलने यार बहुत सारे बहुत सारी पर्दा नशीनों के भी नाम आ जाएंगे छोड़ो बितकुर छोड़ो जाने दो अज़े एक काम तु मेरा करो वे निगाफ फरमाईए हुकम दीजे के लें मेरा सारा कालाम एक जगाँ जमा कर दो बहुत बिखरा आए और फिर उनों ने कुछ अपने जैसे मुझे यादा रहा है पत्थर की दिवार पहराहन शरर वो मजमें जो पहले अडिशन थे और जिसमें उनों ने तस्रीख की थी इसमें से की जगाँ पर यह वो सब मेरे पास बहुत कीमती चीज़ें महफूज हैं यह हुआ कि उनका इंतिकाल जब हो गया तो वो अर्दू अदब का तो बड़ा हासा था ही जाती तो पर मेरे लिए बहुत बड़ा हासा था जाफरी साब का जाना और इतिशाम हुसें का ज आपके तज्विज मानता हूं लेकिन उनकी बेगम से इजाज़त दिलवा दीजिए सुल्ताना अपाक बास जैसी खद गया तो सुल्ताना अपाक को मैंने फोन करके बता रखा था तो उनों ने इसी शर्त के उनको जवाब दिया कि ये काम जरूर होना चाहिए लेकिन इस का अदार जाफरी को तर्तीब दिया जो दो दिलजों में और्दू काउंसिल ने चाथ दिया कुछ वो चीज़ें भी जाफरी साहब मुझे दे गए थे और बाद में सुल्ताना अपे ने दिया जो किसी मजबूए में भी नहीं है मैंने मरसी बहुत तलाश किये जो आप करे त उसी जमाने में सुल्ताना अपा ने ये भी खाहिश जाहिर की कि सरदार जाफरी के कुछ विखरे हुए मजामीन हैं जो मेरे पास हैं ये तुम ले लो और तुम इसे किताबी शक्ल में शाया करो मेरे खाल मैं आट दस मजामीन कुछ थे उनों मुझे दिये थे कुछ मैंने भी जमा कर रखे थे फिर कौंसिल ने मुझे से कहा कि आप ये सेंटेनरी येर है आप इस सदी के मौगे पर आप उनके जो बिखरे हुए मजामीन हैं जो उनकी किताबों में नहीं हैं जो रिसाला शाहरा नया सवेरा नया अदब और साकी वगरे में तो मैं पिछले एक साल इसी काम में लगा हुआ था तकरीबन बैयालिस मजामीन का एक इन्तेखाब ही में कहूंगा कुलिया तो नहीं एक इन्तेखाब और पांच सो से उपर सफ़े की एक किताब कौमी अर्दू कौंसल चाप रही है जो मेरे खाल में पंदरा बीस दिन में आ जाएगी और एक किता तकरीबन ठाई सो सफ़े की पब्लिकेशन डिविजन जो सरकारी अधारा है जाफरी हयात और खिद्मात के तोर पर उन्होंने भी मुस्सिल लिखाई हाला कि ये बहुत मामूली काम है लेकिन शायद ये किताबें आ जाएंगी तो मैं समझूंगा कि मैंने उनकी बे पनाह श पकिर और ऐसा मल्टी डाइमेशनल मेनी साइड डिर जिसे अंग्रेजी में आप कहते हैं हमा जहत अधीब तो मैंने कमसकम मेरी उमरी क्या मेरी बिसाथी क्या है लेकिन जतना भी तरकी पसंद तहरीक के हवाले से फिराख साब को भी देखा बहुत जबरदस आदमी थे फिर कर सबसादा कोई शक्न निशाना बना है तखते मश वो सरदार जाफरी थे लेकिन मैंने सरदार जाफरी को कभी गुसे में और नाराज होते हुए नहीं देखा हमेशा वे खास किसम का तबस्म उनकी आँखों में उनके लबों पर और छुट छुटी नरम नरम उंगलिया उ तेहर जाती थी एक ऐसा स्टाइल ये जिगर स्टाइल था और जिगर की जो बेन्याजी होती वो बहुत लोगों ने बहुत लोगों को जिगर ने माना बहुत लोगों ने जिगर को मारा यह सब एक पूरा जिगर स्कूल है तो ऐसा तिलिसमी शख्स ऐसा जादूई शख्सि मख़ब तारीख तहजीब फलसफा और नजाने कितनी चीज़े हैं जहां पाबलु नरूदा भी हैं नाजिम हिकमत भी हैं गाजी नजरु इसलाम भी हैं रूमी और हाफिज और साधी भी हैं और कबीर भी हैं गुरु नानक भी हैं पज़ लिए पतने चश्मे थे जो सरदार जाफरी के कल्ब जीगर में जाके पैवस्त हो गया थी परहल अज़ाती मौका मिला तो ऐसे ऐसी शक्सियत ना बगए रोजगार शक्सियत पर अर्दू इनुस्टी ने सेमिनार के इहतमाम किया बड़ी शक्सियत थी उन्होंने सेमिनार किया मुझे लग रहा है जैसे जाती तो पर मेरे उपर उन्होंने इहसान किया या मैं जाती तो पर इनुस्टी के अरबाब हलोगत का शक्रगजार हूं कैसे बेमिसाल फनकार मुखालफत से कभी नहीं डरते थे बलकि एक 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 शेर उनका सुना देना चाहता हूं कि मुखालफत को देखे करने कि जिन्दा और बेदार लोगों में ही मुखालफत होती है का मैं कभी कभी बिगड़ जाता था तो डांटे थे मुझे कि मुखालफत से मट डरा करो मुखालफत का मतलब यह है कि तुमारी बात को इंडिरिकली रिकेगनाईज भी कर रहा है और फिर शेर सुनाया उन्होंने कि मुखाल इक्तलाफाद से खलती है तखयूल की गिरह लिस्वा देखिए कि इक्तलाफाद से खलती है तखयूल की गिरह यह भी एक राए है यह तजवीज में पेश करता हूँ अरबावि हलो अक्त के सामने और इनुस्टी के यह लोग लग गए खास्तों बहुशाहिए साब लग कि मेरा इद्राबादाना मेरा सुवारत हो गया बहुत बहुत शुक्रिया आपके बहुत बहुत शुक्रिया प्रोफेसर अलियामद फात्मी साहब हाजरीन एकराम उर्दू जैसा कि हम सभी जानते हैं कि उर्दू एक तहजीव और सिकाफत का नाम है उर्दू सिर्फ एक जबानी नहीं है बलकि उर्दू बोलने वाले जहां भी जाते हैं जिन लोगों से मिलते हैं अपना एक तहजीव और तहजीव का वरसा चोड़ जाते हैं कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन से मिलकर या जिनकी बातों को सुनकर आपको लगता है कि आप बजाते खुद उर्दू जबान को देख रहे हैं या उससे मुखातब है और उनको देखकर कुछ अच्छे ख्यालात आपके जहन में आते हैं हमारी यूनिवर्सिटी मौलाना अजाद नैशनल इर्दू यूनिवर्सिटी है और ये समिनार अली सरदार जाफरी साहब पर मनकिद हुआ जो कि अर्दू जबान के एक एहम सुतून थे और इस वक्तृतामी सेशन की जो मैं जो हमारे सदारती कुर्सी को पर जो जलवा फरोज है वो हमारी उनिवर्सिटी के प्रो वाइस चांसलर फ़ाजा मुहमद शाहिस साहब है मैं किसी शायर के एक शेयर के साथ जो कि मुझे बहुत पसंद है और मेरा दिल चाहता है कि उनके नजर करूँ उन से दर्फास्त करूँगी कि वो अपने सदारती खिताब से हमें नावाजें वो अर्दू का मसाफिर है यही पहचान है उसकी जहां से भी गुजरता है सलीका छोड़ जाता है मौज़िस महमान गिरामी और इस सेमिनार के शुरुका ताजबिस्मो मुंद्जमीन मैं कल भी यहां मौजूद था जब इसका इफ्टता हुआ था और अभी फात्मी साब ने जो इसका इफ्टताम किया जिस जजबाती अंदाज से और जजबाती ताजबात के होज़े से तो मैं समझता हूँ कि हमारा जो मकसद था इस सेमिनार करने का और सदार जाफरी साथ को खराज आकिद्ध पेश करने का और उनकी यात को ताजा करने का उनके शायरी को उनकी नसर को उनकी तनकीद को उनके हर फोर हर मीडियम जिसको उनने इस्तेमाद किया उसको हम सराने के जिए यहां जमा हुए उस पर नजर डाजने के जिए इस पर गोर करने के जमा हुए तो मैं समझता हूं इस से मैं उस उन पहज़ियों से बहुत काम्याब रहा खाद से इससा को मबारिक बाद देता हूँ मैं जब मैंने उन से गुफ्तू की थी छह साथ महीने पहले या आट महीने पहले के एक सेमिनार सजार जाफरी साब पहां मरकत किया आए तो उन्होंने फौरान उसको दबैक कहा तैयारी में ल देजिये या उस तहरीक के आबाद का जोरी रहा लोग हैं उनसे में एक कहता रहा पेसे करीब साथ भर से के सदार जाफरी के उपर एक सद्सादा तक्रीबात का मुल्क गीर पहमाने पे ये तरक्य परसंद मुस्थनिफिन की जो तन्जीम को करें इत्तफाक से शायद वो का नहीं हो पाया वजी जावेश साथ जो शायद सेक्टरी हैं आपके तरक्य परसंद मुस्थनिफिन के डेजिय यूनिवस्टी के वो अपनी कुछ जाती परिशानियों में से कुछ भस गए वगरा वगरा ये काम नहीं हो पाया लेकिन खौतिन हज़रात आपको ये जान के ज जरूर जरूर खुशी होगी कि सदार जाफरी के तालुक से उनकी ये ससाथा पैदाश की साथ के तालुक से मुक्तलिफ शहरों में लोगों ने इन फरादी तोर पे प्रोगाम मुनाक्ट किये हम लोग पिछले हफ़ते सहित एकडिमी के सेमिनार में तो ये सदार जाफरी